फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए क्या लेके आई हूँ आज आप लोगों के लिए। ये आप लोगों का स्पेशल रिवीजन क्लास होने वाला है आपका हरियाणा का जो फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम होना होना है। देखिए वैसे तो आपका डिप्लोमा का ही सिलेबस होता है ऑल ओवर इंडिया, तो सभी के लिए आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। बाकी आपके देखिए हरियाणा वालों सुन लो, आपका जो है सिक्सटीन को जो है आपका सितंबर है ना, अगस्त के बाद सितंबर, सिक्सटीन सितंबर को एग्ज़ाम होना है। तो बच्चे सोच रहे हैं कि मैं एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। देखिए एग्ज़ाम आपका होगा, फिर आप मत कहना कि मैम हमारे पास टाइम ही नहीं है पढ़ने के लिए। कभी भी जो है ये जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट भी बहुत ही जल्द कभी भी आपको देखने को मिल सकती है, तो इसलिए पढ़ लो अपना, जितना हो सके उतना रिवीजन कर लो। अभी तो क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन ही करोगे ना, तो रिवीजन के लिए क्लास मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, है ना। बहुत सारे क्वेश्चन इसमें इंक्लूड करे हैं, तो बहुत ही बढ़िया तरीके का हमारा रिवीजन होने वाला है। बाकी मैंने क्रैश कोर्स भी स्टार्ट करा हुआ आप लोगों के लिए, तो आप मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर विजिट करके क्रैश कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको क्लासेज है, रिकॉर्डेड क्लासेज है और पीडीएफ है, है ना, थोड़े टाइम में आ, जो प्रिपरेशन करने के लिए। ओके, तो भाई देखो स्टार्ट करते हो। स्टार्ट करने के लिए आ, स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का video.
Bullet or ovoid shaped dosage form which are meant for insertion into body cavities such as rectum, vagina, nose, urethra and ears and melt or dissolve in the body cavity fluid is called. Okay, तो ये अभी आपका जो महाराष्ट्र में डीएचएस के फार्मासिस्ट का जो एग्जाम हुआ था हमारा पाँच दिसंबर को, है ना, उसमें पूछा गया था। ओके, तो देखिए सपोजिटरीज होती है, डाउचेज होते हैं, वेफर्स होते हैं, गार्गल्स होते हैं, तो इन्हें क्या कहेंगे, ये सपोजिटरीज होती हैं, है ना। तो आपका आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये सपोजिटरीज होती हैं तो इनको डिफरेंट डिफरेंट बॉडी कैविटीज में इंसर्ट करते हैं, रेक्टम, वजाइना, नोज, यूरिथ्रा, है ना, ईयर। और जो वजाइनल सपोजिटरीज होती है उन्हें क्या कहते हैं, वजाइनल सपोजिटरीज को, वजाइनल सपोजिटरीज को क्या बोलते हैं, पैशरीज बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है monophasic liquid dosage form of preparations for external application to the skin without friction. देखिए एक होता है विद फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के साथ अप्लाई करते हैं, एक विदाउट फ्रिक्शन, तो विदाउट फ्रिक्शन पूछा है। देखिए मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में आ रहे हैं ये, ओके, और monophasic liquid dose of preparations for external application to the skin without friction. देखिए एलिक्सर्स है, लोशंस है, थ्रोट पेंट है, गार्गल्स, तो ये हमारे लोशंस होते हैं। ओके, जिन्हें विदाउट फ्रिक्शन अप्लाई करते हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option B lotion. Next eye drop is an example of which type of dosage form. तो आई ड्रॉप्स होती हैं, है ना, ये किस टाइप की डोजेस फॉर्म है।
देखिए बाईफेजिक, देखिए बाईफेजिक तो नहीं होती। बाईफेजिक में हम क्या पढ़ते हैं, बाईफेजिक में हमारा इमल्शंस एंड सस्पेंशंस पढ़ते हैं। तो बाईफेजिक वाले ऑप्शन तो आप काट दीजिए। किस में आती है, मोनोफेजिक में आती है और एक्सटर्नल में आती है। तो मोनोफेजिक इंटरनल भी काट दीजिए, मोनोफेजिक एक्सटर्नल हो जाएगा। मोनोफेजिक इंटरनल में तो हमारे जैसे कि सिरप्स आ जाएगा, है ना, एलिक्सर्स आता है, और जैसे लिंक्टस आ जाता है और ड्रॉप्स आ जाते हैं। ये आते हैं मोनोफेजिक इंटरनल में। और मोनोफेजिक एक्सटर्नल में जैसे हमारा ये दिया हुआ है, आई ड्रॉप्स दिया हुआ है, ईयर ड्रॉप्स, ये मतलब कि आई ड्रॉप्स है, लिनिमेंट, लोशन, ये सब इसमें आते हैं। ओके, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट है oral liquid formulation of potent drug usually in solution intended for administration to paediatrics patients known as. देखिए लिंक्टस, लिनिमेंट, ड्रॉप्स या सिरप्स, तो ये होते हैं आपके ड्रॉप्स होते हैं। ओके, नेक्स्ट है insufflations are example of which type of dosage form. तो इंसफ्लेशंस जो होते हैं कौन से टाइप के डोजेस फॉर्म में आते हैं? देखिए bulk solid external, bulk solid solid internal, bulk solid both unit dosage form. देखिए यूनिट डोजेस फॉर्म में तो हमारे टैबलेट आएंगे, है ना, कैप्सूल्स आ जाएगा, पिल्स आ जाएंगी यूनिट डोजेस फॉर्म में। तो, तो ये जो आपके इंसफ्लेशंस होते हैं ये बल्क सॉलिड में आते हैं और एक्सटर्नल में आते हैं। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, बल्क सॉलिड एक्सटर्नल। ओके, जैसे clear pleasantly flavoured hydro alcoholic preparations for internal use are called. Elixirs है, गार्गल्स है, माउथ वॉश है, सिरप्स। तो ये क्या होते हैं, clear pleasantly flavour hydro alcoholic preparations जो है ये हमारे एलिक्सर्स होते हैं। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नहीं sir, liniment is an example of which type of dosage form. तो लिनिमेंट, पता लिनिमेंट वाला क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में आया है। ओके, तो लिनिमेंट मैंने अभी आपको क्या बताया था, मोनोफेजिक में आते हैं, है ना, और एक्सटर्नल एप्लीकेशंस के लिए होते हैं। तो बाईफेजिक वाला ऑप्शन तो आप काट ही दीजिए, मोनोफेजिक और एक्सटर्नल ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the given dosage form is not meant for oral use. इनमें से कौन सा डोजेस फॉर्म ओरली यूज नहीं करते? सपोजिटरीज है, टैबलेट, कैप्सूल, ड्रॉप्स। देखिए tablet, capsule, drops orally use किए जाते हैं बट सपोजिटरीज नहीं की जाती। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next which one of the following is an example of biphasic liquid dosage form. तो बाईफेजिक में मैं आपको क्या बताती हूँ, इमल्शंस आता है और सस्पेंशंस आता है। तो ऑप्शंस में देख लीजिए, ऑप्शन ए में आपको सस्पेंशंस दिया है, answer is option A.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name given to biphasic liquid dosage form consisting of finely divided insoluble solid particles suspended in a liquid medium. देखिए बाईफेजिक में पहले तो हमारा इमल्शंस और सस्पेंशंस आएगा, तो आप ये दो ऑप्शन तो काट दीजिए। आप दो ऑप्शंस पे आ गए इमल्शंस और सस्पेंशंस। अब आपसे कहा है insoluble solid particle suspended in liquid medium, तो ये हमारे सस्पेंशंस होते हैं। ओके, ऑप्शन आपका वन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not correct description of dosage form given in the each option. Okay, तो आपको ना डोजेस फॉर्म दी हुई है और उनका डिस्क्रिप्शन दिया है, कौन सा जो है करेक्ट मैच नहीं होता आपने वो बताना है। ओके, आ, तो देखिए एक बारी आई लोशंस के बारे में क्या लिखा हुआ है, sterile aqueous solution used for irritating eye, glycerines viscous preparations in which drug is dissolved in glycerin with or without heating. Linctus, sweet and viscous liquid preparations containing medicinal substance with sedative properties. Okay, फिर लिनिमेंट्स का क्या लिखा हुआ है, लिक्विड और semi liquid preparations meant for internal application only. तो मैंने अभी आपको लिनिमेंट्स के बारे में क्या बताया था, ये एक्सटर्नल एप्लीकेशंस के लिए होता है, नॉट इंटरनल। तो आपने देखिए नॉट करेक्ट बताना था कौन सा गलत है, तो ये आपका लिनिमेंट वाला ही गलत है, है ना, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, तो ये एक्सटर्नल एप्लीकेशंस के लिए होता है, नॉट इंटरनल, ध्यान रखना लिनिमेंट्स का। देखिए लिनिमेंट्स वाला क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में पूछा गया है, ऑप्शन डी करेक्ट हो गया। Next sterile dosage form include, तो स्टीराइल डोजेस फॉर्म कौन सी होती है, आई ड्रॉप्स होती है, कफ सिरप होती है, टैबलेट है, सपोजिटरीज। तो कौन सी होंगी इसमें स्टीराइल जो होंगी वो हमारे आई ड्रॉप्स हो जाएंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following dosage form is designed to be applied externally to the skin और म्यूकस मेम्ब्रेन। तो एक्सटर्नली अप्लाई करते हैं कौन सी डोजेस फॉर्म को, ऑइंटमेंट्स है, सस्पेंशन है, सिरप्स है, टैबलेट्स। तो टैबलेट्स भी इंटरनल यूज के लिए होती है ना, सिरप्स, सस्पेंशन, तो एक्सटर्नल के लिए हमारे ऑइंटमेंट्स आते हैं, है ना। ऑइंटमेंट्स एक्सटर्नल जो आपके सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म होती है, सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म जो होती है ना, उसमें हमारे एक तो होते हैं एक्सटर्नल और एक होते हैं इंटरनल। इंटरनल में हमारी सपोजिटरीज और पैशरीज आती हैं और एक्सटर्नल में हमारे ऑइंटमेंट्स, क्रीम्स, पेस्ट और जेलीज आती हैं। ओके, तो यह हो गया आपका option A. Next, which type of dosage form is a liquid preparation that contains alcohol as a solvent. देखिए इमल्शन, सस्पेंशन, सिरप से टिंचर्स, तो आंसर क्या हो जाएगा, टिंचर्स हो जाएगा, option D. Okay, next, which of the following is not a semi solid dosage form. तो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म से मैंने अभी आपको बताया, इंटरनल में तो आपका सपोजिटरीज और पैशरीज बताई, एक्सटर्नल में ऑइंटमेंट, क्रीम, पेस्ट और जेलीज। अब ऑप्शन देखिए, ऑइंटमेंट आता है सेमी सॉलिड्स में, क्रीम भी आता है, पेस्ट भी आता है। इमल्शंस किस में आते हैं, Emulsions liquid doses form में भी आपकी बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में आते हैं। Okay, next question, next question, ointment and paste differ in which of the following characters. और ना ये ऑइंटमेंट और पेस्ट वाला भी बहुत बार पूछते हैं, है ना, तो कैसे डिफर करते हैं? देखिए presence of hydrocarbon base, presence of water miscible base, presence of large amount of insoluble solids, आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, तो पेस्ट में ना ये जो large amount of insoluble solids present होते हैं, बाकी आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसपेरेंट और translucent semi solid preparation for external use के लिए होती है, और क्या ट्रांसपेरेंट या ट्रांसल्यूसेंट सेमी सॉलिड प्रेपरेशन होती है, ये हमारी क्या होती है, जेलीज होती है। ओके, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है लिक्विड और semi solid preparation usually applied to the skin with friction and rubbing, with friction और रबिंग से अप्लाई करते हैं। तो देखिए lotions, liniments, collodions, both A and B, तो ये हमारे लिनिमेंट्स होते हैं ना जिनको जिनको विद फ्रिक्शन और रबिंग से अप्लाई करते हैं। ओके, देखिए लोशंस और लिनिमेंट्स के बारे में कुछ लिखा हुआ है। देखिए लिनिमेंट्स जो होते हैं ना, ये क्या होते हैं, liquid and semi liquid preparations meant for application to the skin. Liniments are usually applied to the skin with friction and rubbing. Liniments को with friction and rubbing supply करते हैं। ओके, तो इनको ना ब्रोकन स्किन पे should not be applied to the broken skin because they it may cause excessive irritation. Okay, और जो लोशंस होते हैं इनको आ, क्या कहते हैं, liquid preparation meant for external application without friction, इनको विदाउट फ्रिक्शन अप्लाई करते हैं तो इनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो लोशन और लिनिमेंट्स के बारे में ये बात ध्यान रखनी है। नहीं sir, fluid preparation apply to skin without friction, अब फिर से वही पूछ लिया विदाउट फ्रिक्शन। देखिए लिनिमेंट्स, लोशन, जेलीज या क्रीम्स, तो लिनिमेंट्स को विद फ्रिक्शन अप्लाई करते हैं, विदाउट फ्रिक्शन में हमारा लोशंस आ जाएगा, option B. Okay, next thick viscous formulations consisting of aqueous suspension of insoluble inorganic drug, तो ये पता क्या होती है, ये मैग्मा होते हैं, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट स्नफ्स आर, तो स्नफ्स क्या है, नेजल स्प्रे है, एरोसोल्स है, पाउडर्स है, सिरप है। तो स्नफ्स क्या है, एक टाइप के पाउडर्स में आते हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। जैसे capsules are which type of dosage form, तो कैप्सूल्स किस में आते हैं, सॉलिड डोजेस फॉर्म में। सॉलिड डोजेस फॉर्म पढ़ते हो तो सॉलिड डोजेस फॉर्म में आपके यूनिट डोजेस फॉर्म में आते हैं टैबलेट कैप्सूल्स। तो आपसे सिंपल पूछा हुआ लिक्विड डोजेस फॉर्म है, गैसियस है, सेमी सॉलिड है या सॉलिड है, तो सिंपल हमारे सॉलिड डोजेस फॉर्म में हमारे आते हैं capsules. Okay, next emulsions containing more than two phase are called, अगर इमल्शंस में दो से ज्यादा फेज होते हैं उनको क्या कहेंगे, मल्टीपल इमल्शंस कहेंगे। Okay, option D. नेक्स्ट है सैशे आर द फॉर्म, तो सैशे किस में आते हैं, solid unit dosage form, novel drug delivery system, liquid dosage form है, सेमी सॉलिड। तो सैशे जो होते हैं ये सॉलिड यूनिट डोजेस फॉर्म में आ जाएंगे। नहीं तो lozenges are the type of dosage form, lozenges किस में आते हैं, देखिए लोजेंजेस जो है ये भी हमारे सॉलिड डोजेस फॉर्म में ही आते हैं, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा।
Next, semi solid dose form with high percent of insoluble solid medicament. High percent of insoluble solid medicaments किसमें होते हैं? देखिए क्रीम, पेस्ट, जेल से जेलिस, तो पेस्ट जो होते हैं उनमें होते हैं, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, जैसे viscous liquid preparations usually used orally for the relief of cough. Viscous liquid preparations used orally for the relief of cough, ये क्या होते हैं? गार्गल्स होते हैं, ड्रॉप्स होते हैं, एलिक्सर, लिंक्टस। तो ये क्या होता है? लिंक्टस होते हैं। लिंक्टस क्या होते हैं? विस्कस लिक्विड प्रेपरेशंस, इनको ओरली यूज करते हैं for the relief of cough. Okay, next है which of the following liquid preparations is applied externally to the skin and not in the cavities? Externally apply करते हैं, कैविटीज में नहीं। एनिमास, ईयर ड्रॉप्स, डाउचेस, कोलोडियंस। तो ये होते हैं हमारे कोलोडियंस होते हैं, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ओके, कोलोडियंस के बारे में थोड़ा सा लिखा हुआ है, क्या होती है? लिक्विड प्रेपरेशंस होती है containing nitrocellulose, pyroxylin in mixture of ethanol and ethyl ether. They are used as topical protective और as a topical drug vehicle. They are made flexible by the addition of castor oil. Okay, next question फिर से कोलोडियन से ऊपर ही है, कोलोडियंस के बारे में, व्हाट आर कोलोडियंस? ओके, तो देख लीजिए liquid preparations for internal use containing pyroxylin. तो देखिए इनमें पायरोजाइलिन तो सभी में प्रेजेंट है। ओके, तो ये आपकी देखिए ऑप्शन जो है डी हो जाएगा, लिक्विड प्रेपरेशंस होती है एक्सटर्नल यूज के लिए होती है जिनमें पायरोजाइलिन प्रेजेंट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है dosage form in which fluid containing the drug is retained in the rectum for the drug to act either locally और सिस्टमिकली। तो ये होते हैं आपके क्या होते हैं ऑप्शन देख लीजिए, ये होता है रिटेंशन एनिमा। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा।
देखिए दो टर्म आती है, फार्माकोकाइनेटिक और फार्माकोडायनेमिक, है ना।
ओके,
डायनेमिक का मतलब होता है what drug does to the body, है ना, what drug does to the body मतलब कि ड्रग क्या करती है, drug does to the body मतलब डी से डी को रिलेट करके आप लोग याद कर सकते हैं। फार्माकोकाइनेटिक में होता है what body does to the drug, तो इसमें हम एडीएमई की स्टडी पढ़ते हैं, absorption, distribution, metabolism and excretion की स्टडी पढ़ते हैं। और डायनेमिक में ड्रग का इफेक्ट, ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, है ना, ये सब आपका फार्माकोडायनेमिक में आता है। तो आपसे पूछे फार्माकोकाइनेटिक के ऊपर, है ना, तो फार्माकोकाइनेटिक में क्या आ जाएगा? देखिए फार्माकोकाइनेटिक में देखिए study of biological and therapeutic effect of drug, तो ये आपका डायनेमिक में आ गया, है ना। Study of absorption, distribution, metabolism, excretion, ADME की स्टडी, तो एडीएमई की स्टडी फार्माकोकाइनेटिक में आएगी, तो आपने यही याद रखना, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। Study of absorption, distribution, metabolism and excretion of drug, तो ये आपका फार्माकोकाइनेटिक में आ जाएगा। Okay, study of mechanism of drug action, तो ये भी आपका डायनेमिक में आता है, फार्माकोडायनेमिक में। बाकी study of methods of new drug development, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी हो गया। Next, what does the term bioavailability mean? तो बायो अवेलेबिलिटी जो होता है, आपसे पूछा बायो अवेलेबिलिटी का मतलब क्या होता है, तो बायो अवेलेबिलिटी की डेफिनेशन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन देख लीजिए। तो इसका होता है fraction of uncharged drug reaching the systemic circulation following any route of administration. Okay,
और आईवी रूट से ड्रग देते हैं तो बायो अवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है। ओके, ये भी क्वेश्चन आता है कौन से रूट से ड्रग की बायो अवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है, तो आईवी रूट से होती है। और बायो अवेलेबिलिटी की डेफिनेशन है fraction of uncharged drug reaching the systemic circulation following any route of administration. Okay, next question है hydrophilic medicinal agent has the following property, है ना। हाइड्रोफिलिक मतलब कि जो वाटर लविंग है, हाइड्रोफिलिक, तो हाइड्रोफिलिक की क्या प्रॉपर्टी होगी? देखिए low ability to penetrate through cell membrane lipids. देखिए लिपिड्स को क्रॉस मतलब कि पेनिट्रेट करने के लिए लिपोफिलिक जो ड्रग्स होती है वो ही जो होती है मेम्ब्रेन को क्रॉस कर जाती है, क्योंकि जो मेम्ब्रेन को क्रॉस करने के लिए, पेनिट्रेट करने के लिए लिपोफिलिसिटी जरूरी होती है। तो ये हाइड्रोफिलिक की लो एबिलिटी होगी, तो बिल्कुल सही बात लिखी हुई आंसर तो ऑप्शन ए ही आपका राइट हो जाएगा। ओके, बाकी ऑप्शन देख लीजिए, penetrate through membrane by means of endocytosis, easy permeation through blood brain barrier, high reabsorption in renal tubule. Okay, तो आपका जो है ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा। ठीक है, बाकी ये रीअब्जॉर्ब भी नहीं होती, रीअब्जॉर्ब भी आपकी जो होती है ना लिपोफिलिक ही होती है, हाइड्रोफिलिक तो क्या होती है, रीअब्जॉर्ब नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पेरेंटल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में क्वेश्चन है। देखिए parenteral administration can not be use with unconsciousness patients. तो जो अनकॉन्शियस पेशेंट्स होते हैं तो उनमें तो पेरेंटल एडमिनिस्ट्रेशन यूज किया जाता है, गलत बात होगी। General result in less accurate, तो इसमें less accurate dose than oral administration नहीं होता, इसमें डोज मोर एक्यूरेट होती है। ओके, ये भी कट गया। Usually produce a more rapid response, हाँ ये सही है कि इसमें ना रैपिड रेस्पॉन्स प्रोड्यूस होता है ओरल एडमिनिस्ट्रेशन के बजाय, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है। Too slow for emergency use के लिए ये स्लो नहीं होता। ओके, तो आपका जो पेरेंटल के बारे में ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next term bio transformation include the following. तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? Accumulation of substance in fat tissue दिया है, binding of substance in plasma protein, accumulation of substance in tissue या process of physical chemical and biochemical alteration of drug in the body. Option आपका डी ही राइट हो जाएगा। बायो ट्रांसफॉर्मेशन में होता है process of physical chemical and biochemical alteration of drug in the body. Okay, next question देखिए, half life is that time required to, तो हाफ लाइफ क्या होता है? देखिए change the amount of drug in plasma by half during elimination, तो यही हाफ लाइफ का सही डेफिनेशन हो जाएगा ऑप्शन ए। बाकी metabolize half of introduce drug into active metabolite, absorb half of introduce drug या bind half of introduce drug to plasma protein. तो आपका जो हाफ लाइफ होता है time required to change the amount of drug in plasma by half during elimination, option आपका ए राइट हो जाएगा। Next substance binding to one receptor subtype as an agonist and another as an antagonist. तो पता है ये क्या होती है? ये होते हैं एगोनिस्ट एंटागनिस्ट होते हैं, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। Okay, next which term is used to describe a decrease in responsiveness to a drug which develop in a few minutes. Okay, decrease in responsiveness to a drug which develop in a few minutes, तो ये आपका होता है ऑप्शन देखिए टैकीफाइलैक्सिस, मतलब कि रैपिड डेवलपमेंट ऑफ टॉलरेंस भी आप इसको बोल सकते हैं। Okay, rapid development of tolerance. Okay, तो टैकीफाइलैक्सिस होता है। टैकीफाइलैक्सिस की डेफिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Okay, next question, what does the term potentiation mean? Potentiation का मतलब क्या होता है ये बताना है। देखिए जब आप combined effect of drug, drug के कंबाइंड इफेक्ट के बारे में पढ़ते हैं तो उस, उसमें ना हमारा एक सिनर्जिज्म आता है। सिनर्जिज्म, सिनर्जिज्म का मतलब क्या होता है? When the action of one drug is facilitated और increased by the other drug. ठीक है, एक ड्रग का एक्शन इंक्रीज हो रहा है या फैसिलिटेट हो रहा है दूसरी ड्रग के साथ, दूसरी ड्रग को देते हैं तो, तो उस वो सिनर्जिज्म में आता है। तो सिनर्जिज्म में एक तो अपना एडिटिव इफेक्ट होता है, ठीक है, एडिटिव इफेक्ट होता है, एक होता है सुप्रा एडिटिव इफेक्ट। तो सुप्रा एडिटिव इफेक्ट को ही क्या बोलते हैं? पोटेंशिएशन बोलते हैं। ओके, तो एडिटिव में तो देखिए एडिटिव में सिंपल ऐड हो जाएगा इफेक्ट, जैसे कि effect of A plus B is equal to effect of A plus effect of B, है ना। लेकिन सुप्रा एडिटिव में क्या होता है? सुप्रा एडिटिव में होता है effect of A plus B is greater than effect of A plus effect of B. दोनों को साथ में दिया तो इफेक्ट ज्यादा आया, वो सुप्रा एडिटिव में आता है, मतलब कि पोटेंशिएशन में आता है। ओके, तो ये आपको ध्यान रख, पता है क्यों बताया मैंने, क्योंकि ना अभी ना सिनर्जिज्म पे ना बहुत से अभी एग्जाम्स देखे मैंने, तो इस सिनर्जिज्म वाला ना क्वेश्चन इस पे आ रहा है बहुत ज्यादा सिनर्जिज्म पे, तो इसको आप ध्यान से देखना कि एडिटिव क्या है, सुप्रा एडिटिव क्या है और सिनर्जिज्म क्या है। ओके, मतलब कि सिनर्जिज्म में ही आपका एडिटिव और सुप्रा एडिटिव आता है। ओके, तो पोटेंशिएशन का मतलब क्या है? देखिए cumulative ability of a drug, hypersensitivity to a drug, fast tolerance developing और intensive increase of drug effect due to their combination, intensive increase of drug effect due to their combination, तो ये आपका हो जाएगा पोटेंशिएशन का मतलब हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which drug, which route of drug administration is most likely to lead to first pass effect. तो देखिए ओरल रूट से ड्रग देंगे तो ड्रग का जो है फर्स्ट पास इफेक्ट होता है, तो आपका oral route option B right हो जाएगा। जैसे affinity is a measure of, तो एफिनिटी क्या होती है? एफिनिटी का मतलब होती है ड्रग, ड्रग के रिसेप्टर से बाइंड करने की जो एबिलिटी होती है उसी को एफिनिटी कहते हैं। ओके, देखिए drug binding to plasma protein, inhibiting potency of drug, drug binding to a receptor. Okay, drug के रिसेप्टर से बाइंड करने की जो एबिलिटी है उसी को क्या बोलते हैं? एफिनिटी बोलते हैं। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, देखिए एफिनिटी के बारे में लिखा हुआ है ability of a drug to combine with the receptor, इसे एफिनिटी बोलते हैं। एक होता है इंट्रिंसिक एक्टिविटी, मतलब ability of a drug to activate और induce conformational change in the receptor, ये होती है हमारी इंट्रिंसिक एक्टिविटी जो जीरो टू वन होती है इंट्रिंसिक एक्टिविटी की रेंज, ठीक है। तो एगोनिस्ट जो होते हैं इनकी क्या होती है, both affinity and maximum intrinsic activity होती है। एगोनिस्ट की क्या होती है, एफिनिटी होती है और maximum intrinsic activity, intrinsic activity one होती है। एंटागनिस्ट की क्या होती है, एफिनिटी होती है बट इंट्रिंसिक एक्टिविटी जीरो होती है। और जो पार्शियल एगोनिस्ट होते हैं उनमें एफिनिटी होती है बट इंट्रिंसिक एक्टिविटी माइनस वन होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है drug that decrease the activity of another drug. एक ड्रग दूसरी ड्रग की एक्टिविटी को डिक्रीज कराती है तो ये हमारे क्या होती है, एंटागनिस्ट होती है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। तो therapeutic index is the ratio of, तो थेरेप्यूटिक इंडेक्स किसका रेशियो होता है, टी आई एल ई से हम लोग याद करते हैं, L D fifty by E D fifty का रेशियो होता है। तो ये होता है toxic dose and therapeutic dose का रेशियो होता है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। और थेरेप्यूटिक इंडेक्स इंडिकेट कर ड्रग की सेफ्टी को जो है इंडिकेट करता है ये। ओके, मतलब transport of drug against concentration gradient take place by, देखिए अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पूछा आप लोगों से। ओके, तो ये आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट में होता है जिसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो transport of drug against concentration gradient take place by active transport. Okay, मतलब what among the following is not a parenteral route of administration नहीं है। देखिए इंट्राथीकल होता है, सबक्यूटेनियस होता है, इंट्रावीनस होता है, रेक्टल सपोजिटरी आपका पेरेंट्रल में नहीं आएगा, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए वेन में जब ड्रग एडमिनिस्टर करेंगे इनटू अ वेन तो इंट्रावीनस होता है, मसल्स में इंट्रामस्कुलर बोल रूट बोलेंगे, into space around spinal cord तो इसको इंट्राथीकल बोलेंगे, बीनीथ द स्किन, स्किन के नीचे मतलब कि subcutaneous. Okay, next first pass metabolism refers to, तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म की डेफिनेशन फिर से पूछी हुई है। देखिए metabolism of drug during its first passage from mouth to oesophagus, या फिर metabolism of drug during its passage from site of absorption into systemic circulation, metabolism of drug during when it first come in contact with gastric juice, metabolism of drug on tongue, ऐसा कुछ नहीं होता, ऑप्शन आपका ए ही राइट हो जाएगा। Metabolism of drug during its first passage from mouth to oesophagus. Okay, next है cytochrome P four fifty enzymes are mainly responsible for, तो ये जो cytochrome P four fifty enzymes होते हैं आपके ड्रग के मेटाबॉलिज्म के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं ना, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। Next synergistic effect refers to, तो अब देखिए सिनर्जिस्टिक इफेक्ट पूछ लिया, तो सिनर्जिस्टिक इफेक्ट का मतलब क्या होता है, देखिए effect of one drug is increased upon concomitant administration of another drug, या effect of one drug is decrease, तो डिक्रीज नहीं होता, इसमें काट दीजिए। One drug does not produce its effect until the other has been excreted, ऐसा भी नहीं होता। वन ड्रग नलीफाई, ऐसा भी नहीं होता, तो ऑप्शन हमारा ए ही राइट हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
Which is a prodrug, तो इनमें से बता दीजिए कौन सी प्रो ड्रग है। देखिए एम्पिसिलिन दिया है, सल्बैक्टम दिया है आपको जो है जेंटामाइसिन या लिवोडोपा। तो आप लोग पढ़ते हो कि लिवोडोपा जो है प्रो ड्रग है किसका, डोपामिन का, है ना। तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, levodopa is a prodrug of dopamine. Okay, देखिए कुछ प्रो ड्रग उनकी एक्टिव ड्रग लिखी हुई है। देखिए levodopa is a prodrug and its active drug is dopamine. Enalapril prodrug है, एक्टिव ड्रग इनालाप्रिलाट। अल्फा मिथाइल डोपा का एक्टिव ड्रग है alpha methyl norepinephrine. Dipivefrine is the prodrug of epinephrine. Sulindac is the prodrug of sulph, इसका मतलब है सुलिंडैक का एक्टिव फॉर्म होता है सल्फाइड मेटाबोलाइट होता है। प्रोग्वानिल का, प्रोग्वानिल का प्रो ड्रग है, इसका जो एक्टिव ड्रग है वो साइक्लोग्वानिल। प्रिडनिसोन का prednisolone. Bacampicillin is prodrug of ampicillin. Sulfasalazine prodrug है किसका, इसका जो एक्टिव ड्रग है five amino salicylic acid. Cyclophosphamide prodrug है, इसके एक्टिव फॉर्म है एल्डोफोस्फामाइड और फॉस्फोराइड मस्टर्ड एक्रोलिन होता है। फ्लोरोयूरेसिल का होता है फ्लोरोयूरिडिन मोनोफॉस्फेट। मरकैप्टोप्यूरिन का मिथाइल मरकैप्टोप्यूरिन राइबोन्यूक्लियोटाइड। आइसिक्लोविर का एसिक्लोविर ट्राइफॉस्फेट। ओके, जैसे main mechanism of most drug absorption in gastrointestinal tract, ठीक है। तो मोस्ट, मोस्टली ड्रग होती है उनका जो मेन मैकेनिज्म जो होता है एब्जॉर्प्शन का, तो वो पैसिव डिफ्यूजन होता है। ओके, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। जैसे which of the following drug follow zero order kinetics for metabolism, तो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करती है आपकी फेनिटोइन। ओके, हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग में हम लोग पढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट है chemical changes of drug in a living body are referred to as. तो केमिकल चेंजेस ऑफ ड्रग जो होते हैं इनको क्या बोलते हैं, बायो ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। जैसे phocomelia induced by thalidomide is, देखिए फोकोमीलिया जो होता है थैलिडोमाइड का क्या होता है, टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है। क्या होता है, टेराटोजेनिक इफेक्ट क्या होता है, टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है फोकोमीलिया थैलिडोमाइड का। थैलिडोमाइड क्या है, टेराटोजेनिक ड्रग है। फोकोमीलिया में देखिए क्या होता है, सील लाइक लिम्स हो जाते हैं। तो देखिए ऑप्शंस में shortening of upper and lower limb, patient is not able to see bright light, patient is not willing to enter dark and none. तो देखिए इसमें क्या होता है, शॉर्टनिंग हो जाएगी अपर एंड लोअर लिम्ब की, मतलब कि सील लाइक लिम्स हो जाएँगी। ओके, तो which of the following is microsomal enzyme inducer. देखिए एंजाइम इंड्यूसर, एंजाइम इनहिबिटर, इन पे भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इन ऑप्शंस में से आपका ग्वानिथिडीन जो है ये एंजाइम इंड्यूसर हो जाएगा। ओके, बाकी एंजाइम इंड्यूसर में हम लोग ग्रीसोफल्विन पढ़ते हैं, फेनिटोइन पढ़ते हैं, कार्बामाज़ेपिन पढ़ते हैं, barbiturates, phenylbutazone, rifampin and smoking, this all are enzyme inducer. Okay, next, transport of drug across a membrane from higher to lower concentration. Higher से लोअर कंसंट्रेशन में जो है ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो इसे क्या कहेंगे, एक्टिव ट्रांसपोर्ट कहेंगे, बायो फार्मास्यूटिक्स, पैसिव डिफ्यूजन या बायो अवेलेबिलिटी। तो ये देखिए आपका होता ट्रांसपोर्ट हो रहा है अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, कोई भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, आपका पैसिव डिफ्यूजन होता है। और अगर यहाँ पर होता कि लोअर से हायर की तरफ ट्रांसपोर्ट हो रहा है तो ये आपका होता अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, इसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, ये आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट हो जाता। ओके,
नेक्स्ट क्वेश्चन है in which of the following route of administration bioavailability hundred percent. तो मैंने आपको क्या बताया था, बायो अवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है जब आप ड्रग को आईवी रूट से देते हैं, है ना। इंट्रावीनस रूट से ड्रग देंगे तो बायो अवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट मिलेगी, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है sublingual route is used for. Sublingual route जो होता है ये किसके लिए यूज करते हैं? देखिए enhancing the drug action, bypassing the first pass metabolism of drug, reducing the toxic effect of drug या फिर नन। ठीक है, तो इसका हो जाएगा bypassing the first pass metabolism of drug. Okay, next है agonist is a drug that has. तो एगोनिस्ट का क्या बताया था, एगोनिस्ट क्या है? Only affinity, only intrinsic activity, both affinity and intrinsic activity या नन। तो एगोनिस्ट जो होते हैं इनकी एफिनिटी होती है और मैक्सिमम इंट्रिंसिक एक्टिविटी होती है, इंट्रिंसिक एक्टिविटी वन होती है, मैक्सिमम होती है। ओके, तो ये हमने देखा था अभी एगोनिस्ट के बारे में कि इनकी एफिनिटी होती है और मैक्सिमम इंट्रिंसिक एक्टिविटी है एगोनिस्ट की। Okay, next which of the following drug is commonly administered by intranasal route. तो इंट्रानेजल रूट से देंगे कौन सी ड्रग? इंट्रानेजल रूट से दिया जाता है डेस्मोप्रेसिन दिया जाता है, याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है atracurium besylate neuromuscular blocking agent is metabolized through one of the following reaction, identify that. Hofmann elimination, Michael addition, Hofmann rearrangement या क्लेजन कंडेंसेशन। ओके, तो ये होता है होफमैन एलिमिनेशन होता है। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, देखिए होफमैन एलिमिनेशन में क्या होता है, this refers to inactivation of drug in body fluid by spontaneous molecular rearrangement होता है without the agency of any enzyme. तो इसका जो होफमैन एलिमिनेशन का एग्जांपल है आपका एट्राक्यूरियम। कई बार ऐसे भी पूछ लेंगे कि होफमैन एलिमिनेशन कौन सी ड्रग में देखने को मिलता है, तो ये हमारी एट्राक्यूरियम होती है। ओके, टाइफाइड जिसको एंटेरिक फीवर भी बोलते हैं, तो इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है? साल्मोनेला टाइफाई होता है। कोलेरा, कोलेरा का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है आपका विब्रियो कोलेरा। सिफिलिस, सिफिलिस जो आपकी एसटीडीज में आती है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज में आती है सिफिलिस। सिफिलिस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म ट्रिपोनिमा पैलिडियम, जो क्या होता है स्पायरोचीट होता है, स्पायरल जो स्पायरोचीट्स में आता है। देखिए ये सिफिलिस वाला बहुत से एग्जाम्स में पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग उसको कह सकते हैं, बहुत ज्यादा बार आया हुआ है सिफिलिस वाला। ओके, फिर प्लेग, प्लेग का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? यर्सिनिया पेस्टिस या पास्चुरेला पेस्टिस। ट्यूबरकुलोसिस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। लेप्रोसी का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। डिप्थीरिया का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी। टिटेनस का बताइए, क्लोस्ट्रीडियम टिटानी है। Food poisoning is caused by Clostridium botulinum. Scarlet fever is caused by Staphylococcus scarlatinae. Meningitis का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है निजेरिया मेनिनजाइटिडीज। वूपिंग कफ जिसे पर्टूसिस भी कहते हैं, इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म बोर्डेटेला पर्टूसिस है। वूपिंग कफ का क्या है? बोर्डेटेला पर्टूसिस, इसके नाम से पता लग रहा है pertussis. Okay, trachoma is an infectious disease of the eye, eye की डिजीज होती है ना ये।
इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म होता है Chlamydia trachomatis. Gonorrhoea is caused by Neisseria gonorrhoeae. Okay, amoebiasis, amoebiasis is caused by Entamoeba histolytica. Amoebiasis का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? Entamoeba histolytica. Chicken pox is caused by varicella zoster virus, मतलब चिकन पॉक्स क्या है? एक टाइप की वायरल डिजीज है, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? वेरिसेला जूस्टर वायरस है। Filariasis is caused by Wuchereria bancrofti and measles is caused by rubeola virus. Measles भी क्या है? वायरल डिजीज है, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है रुबियोला वायरस होता है। ओके, तो ये हमारी है important disease and their causative, अ, जो है, अ, ऑर्गेनिजम्स। ओके, तो अभी जो है हम लोग देखेंगे कि, अ, कुछ क्वेश्चंस, अ, जिससे अभी देखते हैं कितना अभी हमने पढ़े सारे कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म देखते हैं हमारे, हमें कितने याद है। देखिए measles is caused by which of the following organism. Measles का अभी देखा हमने, मीजल्स का रुबियोला वायरस, तो क्या है? बैक्टीरिया है, वायरस है, एल्गिया वायरस, तो सिंपल वायरस है ना, इसमें सिंपल ही पूछा हुआ है, तो मीजल्स हमारी वायरल डिजीज में आती है। नेक्स्ट है हिपेटाइटिस इज आ, तो हिपेटाइटिस क्या है? बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, प्रोटोजोअल है, फंगल है, वायरल, तो ये भी क्या है आपका वायरल इन्फेक्शन में आता है। नेक्स्ट है which type of infection is tuberculosis. Tuberculosis किस टाइप का इन्फेक्शन है? ट्यूबरक्लोसिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म मैंने आपको क्या बताया, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, तो किस टाइप का है? ये एक बैक्टीरिया है, तो किस टाइप का है? बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा, है ना, option 1। Next, which of the following virus, virus cause COVID nineteen infectious disease, है ना, तो इनमें से कौन सा वायरस है जो कोविड नाइन्टीन जो अपना है उसको, उसका जो उसको कोज कराता है, ये बताइए कौन सा वायरस है। तो देखिए ये होता है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा S A R S SARS C O V two हो जाएगा। ओके, देखिए कोविड नाइन्टीन, अ, कोविड नाइन्टीन जो है इसको इस also called corona virus disease is a sickness caused by virus called severe acute respiratory syndrome corona virus. Okay, तो इसको ये बोलते हैं एस ए आर एस, इसका मतलब क्या है? Severe acute respiratory syndrome, C O V मतलब कोरोना वायरस 2। ठीक है, तो ध्यान रखना है। ये अभी रिसेंटली आपका एग्जाम हुआ है, उसमें पूछा गया किसमें, दिल्ली में सफदरजंग हॉस्पिटल का जो एग्जाम हुआ था ना उसमें पूछा गया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है what kind of infection is athlete foot. तो एथलीट फुट है किस टाइप का जो है आपका इन्फेक्शन है, ये आपने बताना है। ओके, तो ये एक टाइप का क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन होता है। इंपॉर्टेंट ध्यान रखना आप लोगों ने, किस टाइप का है, फंगल इन्फेक्शन में आता है। नेक्स्ट है which bacteria cause whooping cough. देखिए वूपिंग कफ को हमने देखा पर्टूसिस भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पर्टूसिस भी बोलते हैं। तो इसका जो बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया कोज करेगा इसको, वुच्चे, आ, कौन सा था हमारा, बोर्डेटेला पर्टूसिस था, है ना, ऑप्शन 2। बाकी यर्सिनिया पेस्टिस तो प्लेग कोज कराता है।
है ना। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम भी हमने देखा था अभी इसमें, और ट्रिपोनेमा पैलिडियम किसका था बताइए, बिल्कुल सही सोचा, सिफिलिस का। नेक्स्ट है DOTS is a national programme to address which disease. तो डॉट्स है directly observe treatment short course है, कौन से डिजीज के लिए होता है, ट्यूबरकुलोसिस के लिए होता है, ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा। जैसे M M R vaccine is an example of which type of vaccine. तो M M R measles mumps rubella vaccine होती है, तो एक टाइप की वायरल वैक्सीन है, तो ये आपका लाइव वायरल वैक्सीन आ जाएगा। नेक्स्ट है which of the following cause malaria. इनमें से मलेरिया कौन कोज कराएगा, देखिए एंटामीबा हिस्टोलिटिका तो अमीबियासिस कोज कराता है। लशमानिया जो लशमानियासिस कराएगा, लशमानिया डोनोवैनी जो पढ़ते हो ना, कालाजार लशमानियासिस। क्लोस्ट्रीडियम दिया है, क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी जो है टिटैनस कोज कराएगा। तो आपका जो है क्या बचा, प्लाज्मोडियम, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है सिफिलिस is caused by, तो सिफिलिस का हमने क्या देखा था, देखिए सिफिलिस एसटीडीज में आती है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, तो इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म आप एस टी पी से याद कर लीजिए, ट्रिपोनेमा पैलिडियम होता है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा ट्रिपोनेमा पैलिडियम। ओके, जैसे एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनेल is a, तो क्या है ये, ये एक टाइप का क्या होता है, नीमेटोड होता है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। देखिए ई एस आई सी में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। ओके, देखिए Ancylostoma duodenale is species of round worm की स्पीसीज होती है ये, genus encyclos, Ancylostoma, it is a parasitic nematode worm commonly known as the old world hookworm. Okay, it lives in small intestine of host जैसे humans, cat, dogs, where it is able to mate and mature. Ancylostoma duodenale Necator americanus, ये दो ह्यूमन हुकवॉर्म होते हैं, तो हुकवॉर्म में आपका कौन सा हो जाएगा, Ancylostoma duodenale and Necator americanus. Okay, तो इनको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Thomson's disease is associated with, तो इसमें देखिए मस्कुलर डिस्ट्रोफी होता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है study of arthropod of medical importance is termed as, तो इसको बोलते हैं मेडिकल एंटोमोलॉजी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट है मेडिकल एंटोमोलॉजी मतलब concern with impact of insect and related arthropod on the mental and physical health of humans, domestic animals and wild life. Okay, next trench fever क्या है, बैक्टीरियल डिजीज है, वायरल है, प्रोटोजोअल है, रिकेट्सियल। देखिए एक टाइप की रिकेट्सियल डिजीज में आपका ट्रेंच फीवर, क्यू फीवर है ना, तो ये सब आते हैं। Next disease that is completely eradicated from India through system systematized immunization programme, तो ये आपका होता है स्मॉल पॉक्स होता है। ओके, जिसको कंप्लीटली इरेडिकेटेड डिजीज में आपका स्मॉल पॉक्स आता है। जैसे both snails and crabs are vector of which of the following disease, तो किसके वेक्टर है, पैरागोनिमियासिस, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट है which test is perform for diagnosis of typhoid के लिए हमने विडाल टेस्ट देख लिया था, है ना, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट है Treponema pallidum is the causative organism of, किसका देखा अभी हमने, देखिए इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, रिपीट होते हैं, सिफिलिस का होता है। नेक्स्ट है trachoma is an infectious disease of the, तो ट्रैकोमा अभी पूछे तो किस टाइप की डिजीज आप पूछ रहे कि ये किसकी डिजीज है, तो इन्फेक्शियस डिजीज होती है किसकी, आई की, और इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म होता है Chlamydia trachomatis. Okay, which mosquito species is primary vector for transmitting malaria parasite to human, कौन सी मॉस्किटो स्पीसीज जो है मलेरिया का पैरासाइट जो है इसको ट्रांसमिट करती है ह्यूमंस में, Aedes mosquito, Anopheles mosquito, Culex. तो आपने पढ़ा है कि मलेरिया है ये फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो से होता है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो ये ट्रांसमिट करती है मॉस्किटो को, फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो को। ओके, न, जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो है ये ट्रांसमिट करती है मलेरिया को। ओके, देखिए malaria is transmitted to human by female mosquito of the genus Anopheles. Okay, malaria क्या पैरासिटिक इन्फेक्शन होता है, transmitted by Anopheles mosquito. Okay, और जो आपका डेंगू होता है ना, ये क्या है, वायरल इन्फेक्शन होता है, ट्रांसमिट होता है बाय एडीज मॉस्किटो जो है डेंगू को ट्रांसमिट करेगा। जैसे which of the following disease is not cause by rickettsia, rickettsia से कौन सी डिजीज नहीं कोज होती? देखिए ट्रेंच फीवर मैंने आपको बताया रिकेट्सियल डिजीज है, क्यू फीवर भी होती है, टाइफस भी होती है। देखिए काला आजार जो है ये आपका लशमानियासिस को बोलते हैं। नेक्स्ट है तो आपका आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा। Which of the given disease is not caused by fungi, fungi का डिजीज नहीं है, फंगल डिजीज कौन सा नहीं है? एथलीट फुट होता है हमने देखा था, रिंगवॉर्म भी होता है, धोबी इच भी होता है, फिलेरियासिस नहीं होता। ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the incubation period of chicken pox. Chicken pox का इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? तो ये डिजीज ना इनके इंक्यूबेशन पीरियड भी कुछ कुछ के इंपॉर्टेंट है, जैसे चिकन पॉक्स का क्या होता है fourteen to twenty one days, one to two days, या फिर twelve to twenty four, fifty to sixty. तो ऑप्शन ए हो जाएगा फोर्टीन टू ट्वेंटी वन डेज होता है। नेक्स्ट है hepatitis is a disease related to which part of the body. तो हिपेटाइटिस में कौन सा बॉडी का पार्ट्स इन्वॉल्व होता है? तो इसमें लीवर इन्वॉल्व होता है hepatitis. Okay, next which what which of the following disease affect the lungs. Lungs को अफेक्ट करेगी कौन सी? आपकी ट्यूबरकुलोसिस अफेक्ट करेगी, ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट है syphilis is caused by, वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, ट्रिपोनेमा पैलिडियम। ओके, नेक्स्ट है rabies is a serious infection of which body system. तो इसमें नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व होता है, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। Which part of body gets infected by cholera. Cholera में कौन सा बॉडी का पार्ट इन्फेक्ट होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। ओके, देखिए कोलेरा एक्यूट इन्फेक्शन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का, caused by bacterium Vibrio cholera.
जो कोमा शेप बैक्टीरिया होता है and characterise by extreme diarrhoea with rapid and severe depletion of body fluids and salts. Okay, next one of the following disease is not transmitted by house fly. House fly से ट्रांसमिट नहीं होती। कोलेरा बिल्कुल होती है, डिसेंट्री भी होती है, एंटेरिक फीवर या मलेरिया। तो आपका मलेरिया जो है ट्रांसमिट हाउस फ्लाई से ना हो के आपके जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो ट्रांसमिट करती है ना मलेरिया को, तो, तो आपका डी राइट हो जाएगा। कौन कौन सी डिजीज है जो हाउस फ्लाई से ट्रांसमिट होती है? डायरिया हो गया, डिसेंट्री हो गया, टाइफॉइड हो गया, पैराटाइफॉइड हो गया, कोलेरा हो गया, अमीबियासिस हो गया। Okay, next Widal test is done for diagnosis of which disease. तो विडाल टेस्ट आपका होता है, ये हमने देख ही लिया, टाइफॉइड के लिए होता है। नेक्स्ट है filariasis is a dash disease. तो फिलेरियासिस किस टाइप की डिजीज है? देखिए फिलेरियासिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है आपका? वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टी होता है। ओके, और इसके लिए drug of choice diethyl carbamazine होती है। इसको एंटी फिलेरियल ड्रग भी बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है। फिलेरियासिस के बारे में सारे क्वेश्चन जितने बनते हैं सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये देखिए एक टाइप का पैरासिटिक डिजीज होता है आपका फिलेरियासिस। नेक्स्ट है which of the following disease is also known as lockjaw. Lockjaw disease बोलता है आपके टिटेनस को। ओके, तो टिटेनस को क्या बोलते हैं? लॉक जो डिजीज के नाम से भी जाना जाता है टिटेनस। देखिए टिटेनस को क्या बोलते हैं? लॉक जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है cause by Clostridium tetani, characterise by muscle spasm हो जाता है इसमें। Most common type spasm begin होता है जो में, then progress to the rest of the body. Okay, some spasm में be severe enough to fracture bone. Other symptoms of tetanus में फीवर हो जाएगा, sweating, headache, trouble swallowing, high blood pressure and a fast heart rate. Okay, trachoma is a type of, तो ट्रैकोमा क्या है? अभी हमने देखा था आई की डिजीज होती है, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस होता है। तो ये इज ए टाइप ऑफ, तो ये आई डिजीज है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the causative agent of bacterial disease. Plague का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बता दीजिए क्या होता है? यर्सिनिया पेस्टिस हमने देखा था, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following disease is not fomite borne नहीं है, मलेरिया, टाइफॉइड, डिप्थीरिया या बैसिलरी डिसेंट्री, ऑप्शन ए हो जाएगा। मलेरिया जो है फोमाइट बोर्न डिजीज में नहीं आता। कौन कौन सी होती है fomite borne disease? Tuberculosis, leprosy, cholera, typhoid, plague, influenza, whooping cough and measles. Next है causative organism for typhoid fever का मैंने आपको बताया, क्या बताया? साल्मोनेला टाइफाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोर्डेटेला पर्टुसिस कॉजेटिव फॉर, तो अभी हमसे ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है ना, तो बोर्डेटेला पर्टुसिस किसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है? वूपिंग कफ, जिसको पर्टुसिस भी बोलते हैं। Next chicken pox is caused by, तो चिकन पॉक्स जो है वेरिसेला जोस्टर वायरस कोज कराता है, तो ये क्या एक टाइप का वायरस है, तो वायरल डिजीज में आ जाएगा।
नेक्स्ट है ट्यूबरकुलोसिस डायग्नोज्ड बाय, तो इसके लिए विडाल टेस्ट बहुत से एग्जाम में पूछा है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है one among the following is communicable disease, मतलब कि जो ट्रांसमिट होती है कम्युनिकेबल है, है ना, और एक नॉन कम्युनिकेबल होती है। तो नॉन कम्युनिकेबल में कैंसर, डायबिटीज, हाइपरटेंशन आ जाएगा। कम्युनिकेबल मतलब कि फिलेरियासिस आपकी कम्युनिकेबल में आती है। कम्युनिकेबल जो ट्रांसमिट होंगी man to man, animal to animal, इस टाइप से, तो ट्यूबरक्लोसिस, लेप्रोसी, ये सारे नॉन कम्युनिकेबल जो ट्रांसमिट नहीं होती। डायबिटीज हो गया, नाइट ब्लाइंडनेस हो गया, कैंसर हो गया, है ना, फिर विडाल टेस्ट वाला आ गया, टाइफॉइड। नेक्स्ट है डिजीज कोज्ड बाय एंटामीबा हिस्टोलिटिका, क्या कोज कराता है? अमीबियासिस कोज कराता है। नेक्स्ट है kala azar is a type of, तो क्या है, एक टाइप का लशमानियासिस होता है। नेक्स्ट है हिपेटाइटिस इज कैरेक्टराइज्ड बाय, तो अभी हमने देखा था कौन से ऑर्गन से रिलेटेड होता है, लीवर से है, तो इसमें क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है लीवर का हिपेटाइटिस में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है diphtheria is caused by which group of bacteria, तो डिप्थीरिया का हमने देखा था कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी होता है, ऑप्शन टू हो जाएगा Corynebacterium. Next amoebiasis in infection of, तो अमीबियासिस का देखिए किस टाइप से क्वेश्चन रिपीट होते हैं, एंटामीबा हिस्टोलिटिका कोज कराएगा amoebiasis. Next which of the following disease is cause by Treponema pallidum, ये फिर से रिपीट हो गया आपका, सिफिलिस का होता है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है लेप्टोस्पायरोसिस क्या है, देखिए एक टाइप का ना बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है लेप्टोस्पायरोसिस। ओके, तो ये क्या है, blood infection cause by bacteria Leptospira that can infect human, dog, rodents and many other wild and domestic animals. Okay, तो ये सब लिखा हुआ है, देख लेना इसको, ये लेप्टोस्पायरोसिस के बारे में। नेक्स्ट है लेप्रोसी इज कोज्ड बाय, लेप्रोसी का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री, लेप्रोसी को हैंसन डिजीज भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट है disease cause by varicella zoster virus cause कराता है चिकन पॉक्स, ऑप्शन थ्री हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, चिकन पॉक्स हो गया, सिफिलिस हो गया, है ना, बहुत ज़्यादा बार रिपीट होते हैं इनके question. Next Schick test is perform to test the degree of immunity, तो शिक टेस्ट हमने देखा था किसके लिए था, ऑप्शन देखिए डिप्थीरिया के लिए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following pair contain infectious and non infectious disease. Infectious मतलब कि जिनका कोई पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे बैक्टीरिया, वायरस, है ना, तो इन्फेक्शियस में आपका देखिए कौन सा आएगा, और नॉन उधर और नॉन इन्फेक्शियस होनी चाहिए। देखिए ट्यूबरक्लोसिस एंड एड्स, तो ये नॉन इन्फेक्शियस में नहीं आएगी एड्स तो, ना, बाकी इसके देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा, एड्स तो इन्फेक्शियस हो जाएगी, नॉन इन्फेक्शियस में हमारी कैंसर हो जाएगा। Okay, next which of the following is not a communicable, communicable not a communicable, communicable नहीं है मतलब कि नॉन कम्युनिकेबल है, ट्यूबरक्लोसिस कम्युनिकेबल होता है, अथेरोस्क्लेरोसिस नॉन कम्युनिकेबल, बाकी पर्टुसिस और इन्फ्लुएंजा भी कम्युनिकेबल है। इंपॉर्टेंट है कम्युनिकेबल कौन सी है, नॉन कम्युनिकेबल, देखिए बिल्कुल सिंपल है बट क्वेश्चन आते हैं इनके ऊपर। ओके, कम्युनिकेबल कौन सी है, नॉन कम्युनिकेबल कौन सी है, हमें पता होनी चाहिए।
नेक्स्ट है which of the test is use for syphilis के लिए टेस्ट कौन सा है? वीडीआरएल, कानो, वॉशरमैन टेस्ट, तीन टेस्ट बताए थे, तो ऑप्शन में आपको वीडीआरएल टेस्ट दिया हुआ है, ऑप्शन 4। नेक्स्ट है स्मॉल पॉक्स वैक्सीन क्या है? एक टाइप की देखिए वायरल वैक्सीन में आती है आपकी। ओके, नेक्स्ट है देखिए स्मॉल पॉक्स एक इन्फेक्शियस डिजीज होती है, caused by variola virus cause कराता है, small pox virus which belong to genus orthopox virus. Next है कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म ऑफ ट्यूबरकुलोसिस का हमने क्या देखा? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। नेक्स्ट है causative viral organism responsible for measles, measles का हमने क्या बताया था बताइए? मीजल्स का हो जाएगा आपका रुबियोला वायरस, ऑप्शन 4 हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है निजेरिया गोनोरिया क्या कोज कराता है? तो एक गोनोरिया कोज कराएगा, निजेरिया गोनोरिया। नेक्स्ट है which of the following is a set of bacterial disease, सारे के सारे देखिए कौन सी टिटेनस है, ट्यूबरकुलोसिस है, मीजल्स नहीं होगा, डिप्थीरिया है, लेप्रोसी भी है, बैक्टीरियल ही है, प्लेग भी बैक्टीरियल है, तीनों आपको मिल गई ऑप्शन बी में। बाकी नेक्स्ट में ये मम्स काट देंगे, फिर इसमें, अ, मम्स हो गया है ना, तो आपका आंसर ऑप्शन बी है। सारे सारे बैक्टीरियल, बैक्टीरियल डिजीज आपके डिप्थीरिया है, लेप्रोसी है, प्लेग है। Okay, diphtheria is caused by, तो हमने देखा था कोर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी कोज कराता है, बैक्टीरियल डिजीज में आती है, तो ये क्या एक टाइप का बैक्टीरिया है, ये कोज बाय बैक्टीरिया। ओके, तो ये हमारे हो गए disease and their causative organism के, अ, क्वेश्चन। और जो बैक्टीरियल डिजीज में देखिए टीबी आती है, leprosy, cholera, typhoid.
Of central nervous system is responsible for processing sensory information, high order thinking.
plague है ना।
ठीक है, तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का कौन सा कंपोनेंट है जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? सेंसरी इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग के लिए, हाई ऑर्डर थिंकिंग के लिए। देखिए ब्रेन स्टेम है, सेरिबेलम है, सेरिब्रम या स्पाइनल कॉर्ड, तो ये होता है हमारा सेरिब्रम होता है। ओके, आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 सेरिब्रम। और सेरिब्रम हमारा लार्जेस्ट पार्ट होता है ब्रेन का। Okay, next which structure connect mouth and stomach and aids in swallowing. Okay, mouth और स्टमक को जो कनेक्ट करता है वो स्ट्रक्चर कौन सा है? लार्ज इंटेस्टाइन है, इसोफेगस, स्मॉल इंटेस्टाइन, पेनक्रियास। तो ये हमारा इसोफेगस होता है जो, अम, जो माउथ और स्टमक को कनेक्ट करता है। Okay, next which gland is often referred to as the master gland of the endocrine system. तो मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड जो होती है हमारी पिट्यूटरी को बोलते हैं। किसे बोलते हैं? देखिए ऑप्शन में एड्रिनल ग्लैंड दिया है, पेनक्रियास, थायराइड ग्लैंड या pituitary gland. Answer is option 4 pituitary gland. Okay, next which hormone is responsible for stimulating uterine contraction. ठीक है, यूटेरिन कॉन्ट्रैक्शन को स्टिमुलेट कराता है during child birth and milk ejection during breast feeding. देखिए मिल्क को इजेक्ट करवा रहा है, ओके, और यूटेरिन कॉन्ट्रैक्शन कराता है, तो ये हार्मोन कौन सा? ऑक्सीटोसिन है, एस्ट्रोजन है, प्रोलैक्टिन है या प्रोजेस्टेरोन। तो ये हमारा ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है। कौन सा? ऑक्सीटोसिन, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है which mineral is essential for maintaining strong bones and teeth, okay, and is commonly found in dairy product. ठीक है, स्ट्रॉन्ग बोन्स और टीथ, टीथ को मेंटेन करने के लिए हमारी मिनरल कौन सी है? पोटाशियम, आयरन, कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो ये हमारा कैल्शियम होता है। ओके, नेक्स्ट है in the digestive system what is the primary function of small intestine. Small intestine का प्राइमरी फंक्शन क्या है? Regulate blood sugar, absorbing nutrients, store bile या डाइजेस्टिव प्रोटीन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन का मेनली काम क्या होता है? एब्जॉर्प्शन का होता है ना, एब्जॉर्ब कराती है न्यूट्रिएंट्स को, एब्जॉर्बिंग न्यूट्रिएंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें देखिए लिखा हुआ है कि absorption of nutrients from food is the primary function होता है किसका? स्मॉल इंटेस्टाइन का। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जिन्हें क्या कहते हैं? विली कहते हैं, in the small intestine help करती है absorption of nutrients into the blood stream and provide करते हैं large surface area for absorption of nutrients. Okay, तो ये एब्जॉर्प्शन जो कराते हैं, जो आपका न्यूट्रिएंट्स में से, जो फूड में से जो न्यूट्रिएंट्स का एब्जॉर्प्शन है वो हमारा काम किसका है? स्मॉल इंटेस्टाइन का है। नेक्स्ट है which organ system is responsible for supporting the body, protecting internal organs and facilitating movements. Okay, तो कौन से ऑर्गन सिस्टम की बात हो रही है? Digestive system, skeletal system, respiratory system या मस्कुलर सिस्टम। ओके, तो होता है ये हमारा स्केलेटल सिस्टम होता है, बॉडी को सपोर्ट करता है, इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करता है और मूवमेंट को फैसिलिटेट करता है। ओके, नेक्स्ट है central nervous system comprise with two major component. तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में हमारा एक तो ब्रेन आता है और दूसरा क्या आता है? स्पाइनल कॉर्ड आता है, है ना। तो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन आते हैं आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। तो ऑप्शन में देख लीजिए आप, ऑप्शन जो आपको वन में ही दिया है ये brain and spinal cord. Okay, next question है which organ produce hydrochloric acid, HCl produce कराता है एंड पेप्सिन फॉर प्रोटीन के डाइजेशन के लिए। कौन सा ऑर्गन है जहां पर आपका एचसीएल और पेप्सिन प्रोड्यूस होता है? पैनक्रियाज है, लीवर है, स्टमक है या स्मॉल इंटेस्टाइन? तो ये हमारा होता है स्टमक होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which hormone, what hormone regulate body circadian rhythm and sleep wake cycle, है ना। स्लीप वेक साइकिल को जो हमारा हार्मोन रेगुलेट करता है वो हमारा कौन सा होता है? मेलाटोनिन है, सीरोटोनिन है, डोपामिन है या एपिनेफ्रिन। तो ये हमारा मेलाटोनिन हार्मोन होता है जो पीनियल ग्लैंड से सिक्रेट होता है। ओके, मेलाटोनिन हार्मोन की बात हो रही है। नेक्स्ट है what is the primary function of lymphatic system in the body. तो लिम्फेटिक सिस्टम का प्राइमरी फंक्शन बताइए। Producing hormone for growth and development, supporting the immune system and draining excess fluid, filtering blood and remove waste product या circulating blood throughout the body. तो जो आपका लिम्फेटिक सिस्टम क्या करता है? सपोर्ट करता है इम्यून सिस्टम को, ड्रेन करता है एक्सेस फ्लूइड को। ऑप्शन टू राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है cardiovascular system primarily consist of. Cardiovascular system में क्या आता है? Heart, blood vessels and blood, lungs and bronchi, stomach and intestine, liver, pancreas and spleen. तो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में हमारा हार्ट आ जाएगा, ब्लड वेसल्स आ जाएंगे, ब्लड आ जाएगा, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। तो what is the function of gall bladder in digestive system? तो गॉल ब्लैडर का फंक्शन क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम में? देखिए रेगुलेट करता है blood sugar level, blood sugar level produce करेगा इंसुलिन, स्टोर करेगा बाइल को and releasing it to aid in fat digestion, absorbing nutrient from the food. देखिए न्यूट्रिएंट्स को फूड अब्जॉर्ब करने का काम हमने किसका देखा? स्मॉल इंटेस्टाइन का देखा। देखिए आपका जो गॉल ब्लैडर है बाइल को स्टोर करता है। देखिए बाइल बनता है आपके लीवर में और बाइल स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में, तो स्टोर करेगा बाइल को एंड उसको रिलीज करेगा to aid in the fat digestion. Okay, तो आपका आंसर ऑप्शन जो है थ्री हो जाएगा। और बाकी प्रोड्यूसिंग इंसुलिन, इंसुलिन जो है आपका पेनक्रियाज से रिलीज होता है। पेनक्रियाज में आइलेट ऑफ लैंगरहैंस की बीटा सेल्स होती है ना, वहां से इंसुलिन सिक्रेट होता है। ओके, तो हमारा आंसर ऑप्शन थ्री हो गया। नेक्स्ट है which of the following organ regulate salt level in the body. देखिए किडनी है, लीवर है, ब्रेन है या हार्ट है, तो हमारी किडनी आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है brain is covered by three layers. Brain जो होता है हमारा तीन लेयर से कवर्ड होता है, उन्हें क्या कहते हैं? सेरिबेलम कहेंगे, मेडुला कहेंगे, मैनिंजिस है, कॉर्पस। तो ये मैनिंजिस होती है जो ब्रेन जो है तीन तीन लेयर से कवर्ड है ना, उन लेयर्स को क्या बोलते हैं? मैनिंजिस बोलते हैं। ओके, देखिए ये मैनिंजिस जो होती है आपकी इनर मोस्ट जो मेम्ब्रेन होती है उसको तो पायामीटर कहते हैं, और जो बीच वाली है ना वो आपकी अरेक्नॉइड मेम्ब्रेन होती है, और जो आउटर मोस्ट होती है ना वो ड्यूरामीटर होती है। Okay, next what is called to a membrane bound organelle involve in cellular process such as protein transport and production. Okay, तो देखिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, गोल्जी एंड डिक्टियोसोम्स है, वैक्यूल्स है या वेसिकल। ठीक है, तो आपका क्या है, what is called to a membrane bound organelle है जो किसमें इन्वॉल्व है? सेलुलर प्रोसेस। कौन कौन cellular process? Protein transport and production. तो ये हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है involuntary actions in the body are controlled by which part of the brain. तो इनवॉल्यूंटरी एक्शंस जो होते हैं वो हमारे ब्रेन के कौन सा पार्ट कंट्रोल करेगा? तो वो मेडुला ओब्लोंगेटा कंट्रोल करेगा। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, मेडुला ओब्लोंगाटा। देखिए मेडुला ओब्लोंगाटा जो है कंट्रोल करता है इनवॉल्यूंटरी एक्शंस, जैसे कि आपकी हार्ट बीट है, ब्रीदिंग है। Okay, next type of collagen fibres present in the connective tissue of tendons. देखिए टाइप थ्री, टाइप वन, टाइप फोर या टाइप टू। तो ये टाइप वन के जो कोलाजन फाइबर्स होते हैं ना वो प्रेजेंट होते हैं, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। देखिए type one collagen is present in many form of connective tissue and makeup about twenty five percent of total protein content content of mammalian body. Tendons, ligaments, skin, cornea, cartilage, bone, blood vessels, gut and intervertebral disc. Okay, next question देखिए, which system regulate body temperature, provide sensory information and plays a role in vitamin D की सिंथेसिस में। कौन से बॉडी सिस्टम की बात हो रही है? इंटेगुमेंट्री सिस्टम है, यूरिनरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी, रिप्रोडक्टिव। तो ये होता है ऑप्शन वन इंटेगुमेंट्री सिस्टम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है posture and balance the body is controlled by. Posture and balance of the body को कौन सा जो है पार्ट आपका ब्रेन के पार्ट दिए हुए कौन सा पार्ट जो है कंट्रोल करेगा? सेरिब्रम, सेरिबेलम, मेडुला या पोन्स। ओके, तो हमारा सेरिबेलम जो होता है ना, सेरिबेलम पोस्चर और बैलेंस को कंट्रोल करेगा, ध्यान रखना है। Next cerebrospinal fluid is secreted by. Cerebrospinal fluid secrete हो गया कहाँ से? एरेक्नोइड विलाई से, कोरोइड प्लेक्सस, पोन्स या नन। तो ये आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, कोरोइड प्लेक्सस। नेक्स्ट है functional unit of lungs. Lungs की फंक्शनल यूनिट क्या होती है? देखिए पल्मोनरी वेसल्स है, रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल, एल्वियोली या इंट्रा पल्मोनरी ब्रोंकस। तो ऑप्शन थ्री हो जाएगा, एल्वियोली जो होती है फंक्शनल यूनिट होती है लंग्स की। Okay, next which chamber of heart form the apex of heart. Heart का कौन सा चैम्बर क्या फॉर्म करता है apex of heart? Left atrium, right atrium, right ventricle या लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, ऑप्शन हमारा फोर राइट हो जाएगा। देखिए लेफ्ट वेंट्रिकल रिसीव करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को फ्रॉम जो लेफ्ट एट्रियम से and pump it through the aortic orifice into the aorta, है ना। In the anatomical position left ventricle form the apex of the heart. Okay, next question है largest lymphatic vessel in the blood is. तो लार्जेस्ट लिम्फेटिक वेसल कौन सा है? सिस्टर्नी चाइली दिया है, थोरेसिक डक्ट है, इंटेस्टिनल लिम्फ ट्रंक या इंटरनल जुगुलर लिम्फ ट्रंक। तो ये थोरेसिक डक्ट होता है। लार्जेस्ट लिम्फेटिक वेसल क्या है? Option two thoracic duct. जैसे पार्ट ऑफ लिम्फेटिक सिस्टम के पार्ट बताने, देखिए स्प्लीन है, थाइमस है, टॉन्सिल्स है, देखिए सारे ही पार्ट्स हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, ये जो spleen, tonsils, adenoid, thymus all form a part of सारे सारे क्या लिम्फेटिक सिस्टम के पार्ट होते हैं। Spleen is considered largest lymphatic organ in the system. Spleen क्या लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन होता है। और देखिए स्प्लीन की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इसकी पूछी गई है लोकेशन। देखिए spleen is located under the rib cage, okay, above the stomach, stomach and exactly in the left, left upper quadrant of the abdomen. ठीक है, लेफ्ट साइड में है, ध्यान रखना है। Other part of lymphatic system, tonsils, adenoids and thymus are located on either side of throat and neck. Okay, next है which nerve is the thickest in the human body. में सबसे थिक थिकेस्ट नर्व कौन सी है? फिमोरल नर्व है, ऑब्ट्यूरेटर नर्व है, सुपीरियर ग्लूटियल नर्व है, सिएटिक नर्व है। तो जो थिकेस्ट होती है ना वो आपकी कौन सी होती है? थिक, ये सिएटिक नर्व होती है। Next what is the source of arterial supply for the eye ball के लिए आर्टीरियल सप्लाई का सोर्स बताइए। Hypophyseal artery, facial artery, maxillary artery, ophthalmic artery. Option four हो जाएगा ophthalmic artery. जैसे what is the term for a fibrous union between bones. Bones के बीच में फाइब्रस यूनियन के लिए टर्म बताइए। सिंडेस्मोसिस है, गोम्फोसिस है, सूचर है, सिंको, सिंकोंड्रोसिस। तो ये आपका होता है सिंडेस्मोसिस, ऑप्शन वन हो जाएगा। ओके, सिंडेस्मोसिस क्या होता है? Type of fibrous joint found between parallel bones. मतलब which gland possess both endocrine and exocrine functions. तो ये कौन सी ग्लैंड है? तो ये आपका पेनक्रियाज होता है, जिसको ना हिट्रोक्राइन ग्लैंड भी कहते हैं, क्योंकि ये एक्सोक्राइन फंक्शन भी होता है, इसके एंडोक्राइन फंक्शंस भी होते हैं। ओके, तो आपका देखिए ऑप्शन टू में आपको पेनक्रियाज दिया है। Okay, next structure that develop from the neural crest, microglia, neurons, ependymal cells, Schwann cells. तो ऑप्शन फोर स्वान सेल्स होती है ना, ये डेवलप होती है न्यूरल क्रस्ट से। Schwann cells and the glial cells of peripheral nerves arise from the neural crest. Okay, next ear ossicles the part of, देखिए ईयर ऑसिकल्स जो ईयर की बोन्स होती है ना, मैलियस, इनकस और स्टेपिस जो होती है, ईयर की बोन्स जो होती है ईयर में प्रेजेंट होती है, तो इनको ईयर ऑसिकल्स बोलते हैं। तो ये किसका पार्ट होता है? देखिए ये जो होती है आपके मिडल ईयर में प्रेजेंट होती है, ध्यान रखना जो ईयर की बोन्स होती है ईयर की कौन से पार्ट में, मिडल ईयर में प्रेजेंट होती है, और इसमें स्टेपिस आपकी स्मॉलेस्ट बोन भी होती है, है ना। तो यही पूछा हुआ तो किसका पार्ट है? मिडल ईयर का पार्ट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which ligament in the body is strongest. Strongest ligament कौन सा है? देखिए इलियोफिमोरल है, प्यूबोफिमोरल है, इस्टियोफिमोरल है, इलियो लंबर। तो ये आपका देखिए इलियोफिमोरल है option one. Okay, iliofemoral ligament strongest ligament होता है बॉडी में। नेक्स्ट है एवरेज लाइफ स्पैन पूछा आपसे, mature RBC red blood cells जो है इसका लाइफ स्पैन हमने 120 डेज पढ़ा हुआ है, है ना, ब्लड का वीडियो बनाया हुआ है, बहुत ही अच्छे एमसीक्यू है, देख लेना उसको। ओके, तो 120 डेज ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बी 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 मतलब कि triple B blood brain barrier किसको प्रोटेक्ट करेगा? देखिए ब्लड को, ब्रेन को, बोन को, बाइसेप्स को, तो ब्रेन को करेगा ना, ऑप्शन बी बिल्कुल सिंपल है। Next oxygen is carried by RBC, WBC, platelets या प्लाज्मा, तो oxygen is carried by RBC, red blood cells, इन्हें इरिथ्रोसाइट्स भी बोलते हैं। जैसे preferred urine sample to be collected for the diagnosis of pregnancy, pregnancy की डायग्नोसिस के लिए जो यूरिन सैंपल को कलेक्ट करने का प्रेफर मतलब कि किस टाइम पे कलेक्ट करते हैं? देखिए first morning specimen, single random specimen, mid day specimen, timed long term specimen. तो फर्स्ट मॉर्निंग स्पेसिमन जो होता है ना उससे जो प्रेगनेंसी डिटेक्ट करते हैं, और इसमें एच सी जी ह्यूमन को एच सी जी को डिटेक्ट करते हैं प्रेगनेंसी टेस्ट में। ये भी क्वेश्चन बहुत बार आया, human chorionic gonadotropin. Okay, next question है फंक्शन ऑफ इंसुलिन। देखिए इंसुलिन क्या कराता है? इंसुलिन जो होता है ग्लूकोज का लेवल जो होता है ये ग्लूकोज को कम कराता है। अब इंसुलिन की डेफिशिएंसी होती है तो ग्लूकोज ब्लड में ज़्यादा हो जाता है, हाइपरग्लाइसेमिया जो डायबिटीज मेलिटस के केस में आपको देखने को मिलता है। तो इंसुलिन क्या करता है? ब्लड के ग्लूकोज को कम कराता है, डिक्रीज ब्लड ग्लूकोज लेवल। आपका आंसर ऑप्शन टू हो जाएगा। इंसुलिन क्या कराता है? ग्लूकोज के लेवल को कम कराता है ब्लड में। अब इंसुलिन की कमी से क्या हो जाएगा? ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा हो जाएगा, मतलब कि हाइपरग्लाइसेमिया हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट है which of the following is component of cerebellum. Cerebellum का कंपोनेंट बताइए। देखिए कोडेट न्यूक्लियस दिया है, फ्लो ये है फ्लोक्यूलो नोडुलर लोब है, ग्लोबस पैलिडस या प्यूटामन। तो ऑप्शन देखिए टू ही राइट हो जाएगा इसका। ओके, जैसे protein synthesis in the human cell occur in the, तो प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ पर होती है? पेरोक्सिसोम में, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम। तो आपका जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वहां पर होती है आपकी protein synthesis. Okay, next which part of human brain is largest? तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था लार्जेस्ट पार्ट जो है ब्रेन का कौन सा बताया था? सेरिबैलम, थैलेमस, सेरिब्रम, मेडुला। तो सेरिब्रम जो होता है हमारा ब्रेन का लार्जेस्ट पार्ट होता है सेरिब्रम। ओके, अभी जो है एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग देने वाले हैं, आप लोगों को क्वेश्चन क्या है ये मैंने आपको वीडियो में बताया भी है question. Brain is covered by three layer known as cerebellum, medulla, meninges, corpus. तो ये ब्रेन के जो लेयर्स है ना उन्हें क्या कहते हैं अभी मैंने बताया था आपको, तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आपको रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.